कि जहीं दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल लेटेस्ट लन फार्मिसी में स्लेबस आपको देखकर समझ में आ गया होगा कि हम फार्माशुटकल और्गेनिक केमिस्ट्री थर्ड की सेकेंड उनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं जो हमारा आज का टॉपिक होगा वोगा ज सिस्टम के बारे में आज हम यहां पर करेंगे ठीक है तो यूनिट सेकेंड जोकस का नाम हमारा जियोमेट्रिकल आइसो मेरे जम से को शुरुआत करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाश्ट तक देखें पूरे सिक्वेंस रूल भी इस बार हम इसमें पूरे के पूरे पढ़ेंगे जो किसी यूट्यूब चैनल पर आपको मिलना मुश्किल है तो जियोमेट्रिकल आइसो मेरियम यह परकाय का इस् यहां पर्मुला यहां पर Rap यहां से तरह तो इस्ता भी फार्मुला यहां सिया सक्ता है यहां भी सकता है है यहां पर आ सकता है तो इसी को बोलते है जो से छेट्रैर्चम होगा उसका जो मतलब जिए में कि यहां पर आप देख रहे हैं कि बी यह हमारा को इस्पेशियल आरेज्मेंट है इसका मतलब क्या हो गया कि यह सक्वार्व इसको कि यह हो गया अभी इसका आपके ऍहीं है उसके बोलते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं और हेड्रोजन आपके एक साइड़ में तो इसको क्या बोलेंगे आप sis आईसोमर्ज और दूसरा जब टायएको तलमारा क्या है ट्रांस आईसोमर्ज मतलब्ट एक इसपेशियर मॉलेकुल का मतलब सिमलर गुरूप के मॉलेकुल उनका जो होगा वह दूनों मतलब इस पेशियर मुलेकुल के मौलेकुल यहाँ आपारफ कार्बन इसको क्या बोलेगे आप ट्रांस आइसो मर्स तो यह समारा क्या है एक इंट्रोडक्षन है अब इसमें कोई एक्जामपल की मादन सब्सक्था ये तरिकी से जम देख सकते हैं hydrogen अपने अपोजेट साइड में है और अपने अपोजेट साइड में तो यह हमारी क्या होते हैं Immigrant सबस्टाइब तो इसिस ट्रांस आइसो मर्स के नाम से भी जानते हैं तीगर आपको जिए iometrical iso meridian देखनी है तो जो molecule का structure special arrangement होना चाहिए और इसमें जो गुरूप हो वहाँ पे minimum दो डिफरेंट गुरूप लगे होने चाहिए अगर देखे क्यों लगे होना चाहिए कार्बन डेवल बन कार्बन यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मतलब मिनिमम्स मुझरुप आप KAL लगे हुए और यहाँ होने ही चाहिए उसका मतलब क्या है कि आगर ऐसा होता है कि जीसे मतलब अगर आपके दो different item नहीं, एक ही different item है, तो आपको यहाँ पर special arrangement आप दी इस तरह से देख़िए, कि ए भी यहाँ पर है, यहाँ पर भी पड़ेगी तब आपको full and full मार्स मिलेंगे ठीक है है मतलब geometrical का क्या मतलब होता है फिर से बताइए आप लोग अपने मन में दो रहा है कि जिसका structure अलग होता है और उसका formula क्या होता है same होता है तो have same structure formula जो structure formula होता हो से मोता बार different special arrangement of the atoms मतलब जो atoms के arrangement होते हैं वो अलग-अलग होते हैं तीक है अब इसमें हमारे आते हैं जिससे क्या trans isomers are more stable than cyst isomers क्यों होते हैं जिसे जो स्यसाइस में होते हैं सेम गुरूप पे मतलब सेम साइट पे गुरूप लगे होते हैं जिसके करण से वहाँ पे electronic repulsion ज्यादा होता है और जब ज्यादा electronic repulsion होगा तो वह हमारा जो product होगा वह स्यादा मारा unstable हो जाएगा वह हमारे trans isomers में opposite side पे लगे होते हैं जिससे करण क्या होता है उसमें repulsion नहीं हो पाता है और वह ज्यादा stable होते हैं ठीक है कहने का मतलब क्या है जो सिस आइसोमर्स है और ट्रांस आइसोमर्स को आप कर सकते हैं बाई एपलाइंग इस्टर्नल ही टमपरेचर बढ़ा कि यूवी लाइट के द्वारा एंड के द्वारा और क्या हो जाएगा और आपका एक शे Pero porter compound मिल जाएगा ठीक है इन तोपिक वह होता है क्या मारा सिस्ट्नार्थ तु उसमें पहला शिस्टेम में स्व CRA सिस्टेम जोकी हम गैश्ट पढ़ा वतिशा धे हैं यह देख लेते हैं देख पर देख़ 어וכ system in which sis and trans are prefixed मतलब sis and trans को आप प्रिफिक्स के तौर पर आप यूज करते हैं before the name of the alkyne किसी भी alkyne का नाम लिखने से पहले तिक तो sis isomers का क्या मतलब होता है same group are present on the same side मतलब same group आपके present होगे same side पर जैसे example के माध्य हम से sis 12 to dichloro ethane तो यहां पर आप देखें क्लोरीन आइटम आपका क्या है एक ही side पर है ठीक है तो यहां पर इसे भी प्रोपर्टी हमने देखे तो इलेक्टरान का रिपल्सन जबेंगे तरह जाएंगे तो सुने क्लोरीन तो आपको क्या देखने को मिलदा कि तो यहां पर आप हाइडोजन यहां पर देख रहे हैं हाइडोजन यहां पर देख रहे हैं क्लोरी आपोजिट साइड में देख रहे हैं तो यह इसका भी नाम वन टू डायक्लोर एथेन था इसका भी नाम वन टू डायक्लोर एथेन नहीं था अगर आप इसका लेकिन जोब इसका इने इन आता है मतलब होता है इंटिजेट मतलब होता है जो से आई पी ने दिया कहा था आरे सिस्टम यहीं पर यहां पर आपने तो देख लिया कि जैसे क्लोरीन आपका जुड़ा है तब आप कैसे नाम देंगे सिस्ट्रांस तो उसके लिए नया सिस्टम है जिसको बोलते हैं इजेट सिस्टम तो आपको इजेट सिस्टम का जो तो मतलब क्यों दिया गया इसका मतलब यह समझ में आरो जाएगा ठीक है एस सेट और प्रायर्टी रूल वे गिवन बाई आरेस कौन इंगोल्ड एंड वी प्रिलॉग यही आरेस जिन्होंने आरेस सिस्टम का स्रिक्वेंस रूल दिया था उन्होंने ही इसे भी दिया था ले सेम साइड डिवल बॉंड आई सुमस नोने जैड कॉन फिर मेशन मतलब जब आप प्रायर्टी देखेंगे प्रायर्टी किस बेस पर देखते हैं आप उसके अटामिक नंबर के अधार पर देते हैं तो अगर अगर यहां पर जैड कान्फिर्गेशन कैसे हुआ जिसे यहां सब्सक्राइब ने आप पर हाइयर आटामिक नंबर है तो थीक है तो यह क्या होगा आपके सेम साइड मतलब सिस्टाइब के हो गए तो यहां पर क्या कॉन्सार कॉन्सार होजाएंगा जैड कंफिर्गेशन हो जाएगा ठीक है इस बोत प्रायर्टी गुरूप लाइज साइड में उपस्तित हो तो उसको क्या बोलता है इंटेजीजन का मतलब क्या होता है अपोजिट कंफर्मेशन अब इसका क्या मतलब इसके कुछ रूल्स होते हैं जो हमने आडे सिस्टम में रूल पढ़े थे सेम रूल यहां पर भी है इसका करम बढ़ता था यहां है बलके अनुसार अब जांपल के माध्यम से अगर हम देखना चाहें तो यह आपका एक कंपाउंड है ठीक है तो सी से जुड़ा हुआ है और यहां पर यहां पर एक ही कार्बन यहां पर दो कार्बन इसका मतलब उट 50 यह हो जाएगा और यहां पर देखें में तो सी ठीरी यहां पर कार्वन कर तीन है तो क्या हो ? इसके प्राइटी जादा हो जीगी की और हाइभी चाहिए मिधा हमार हमें तो इसका जो होता है उसकी कन्फरमिशन देते हैं अगर जतना ज्यादा होगा उसकी प्रैट्री उतनी ही ज्यादा होगी जैसे जापल के तोर पे हैड्रोजन घुट्रियम होता है तो कार्बन से जुड़ा हुआ है यहाप यहां पर देखेंगे के इस साइड में देखे गा मलब का इस वाले कारवण पर देखेंगे तो हईडोजन लगा होँ ए मिन तुकि ब्रोमीन जो डूमिन नंबर होता है 35 होता है और ज्यादा ब्रोमीन यहां पर हमारा ज्यादा हायर पराइडटी का होगा इसमें कोई सक नहीं है और आपका है जो होगा हाई ही मर थे साथ होता है क्लूरीं के तरह सका मैं हो Jug do होता है तो है यहां पर होजाएगी तो हाइर पूर्टिर साइज में तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मतलब यह आपका क्या है यह क्या कहता है इसके आधार पर आप उसका करेंगे जैसे है यहाँ पर आप देखें तो आप इसको किसमें से देंगे तो यहाँ पर आप दूसरे पर चले जाएंगे तो इसके मतलब प्रायर्टी सबसे ज़्यादा किसकी हो जाएगी आपकी ऑक्सीजन क्यों जाएगी अगर हम इसको एक ग्जांपल के माध्यम से समझना चाहें तो एक करबन लगा हुआ है और एक करबन के साथ मारा क्या लगवा है एंसी लगा ब्रोमिल लगा हुआ एक करबन के साथ मारा स्टो ओयर ज्यादा होगी तो यहाँ पर आप इसको डिखाना चाहरा हूँए आपको जैसे च्टू और एक च्याप का olması CH2 CH3, तो 앞으면서 त्हें सकते हैं कि यहां पर एक Oxy worm लगा हूए है, तो अगर इसका आप इस मतलब खोलेंगे तो आपको कुछ इस परकार से मिलेगा, ठीक है, आपको यह कुछ इस परकार से मिली है, आपको कुछ इस परकार से भी मिल सकता है, तो यहां पर क्या है एक oxygen लगा हुआ है वहीं पर आप CS2 और CS3 में देखेंगे तो इसका जो arrangement आएगा कुछ इस टाइप से आएगा एच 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 ठीक है तो कुछ इस टाइप से आएगा तो इस पर आप यहां पर क्या हो रहा है कि यहां पर कोई भी oxygen नहीं पर घंट है तो किसी भी मतलब कारबन से इस तो यहां ठीक है the order of priority after double or triple bond मतलब जो जो जिसमें double or triple bond होते हैं तो triple bond वाली को ज्यादा priority देते हैं as compared to double bond ठीक है determined by comparing that in these bonded मतलब दोनों bond को आप compare कर लेते हैं this atom bonded to an in equal number of same atom by single bond in double bond मतलब होता है duplicated bond and triple bond का मतलब आता है triplicated bond ठीक है अब वहाँ पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह से carbon double bond carbon से जुड़ा हुआ है ठीक है higher priority के जो इतने भी गुरूप सारे उपर लगें लिए प्राटी के नीचे लगें तो यहां पर क्या जाएगा आपका जेड इल्कीन हो जाएगा मतलब जो आसमिन हो जाएगा मतलब together हो जाएंगे ठीक है उसके बाद आता है जो मारा next system मतलब क्या होता है इसको देगा था मैंसा मूने ने दिया था इस इसके लिए जाता है जो कार्बन कंपाउंड के लिए जाता है मतलब जिसका जाएगा जिसका मतलब ना तो इसका मतलब क्या जाएगा जिसका बेंजार डॉक्सिम हो जाएगा तो इसका नाम क्यों जाएगा सिन मतलब सिन क्यों होगा क्यों कि है डॉक्सड आयन जो है वह आपके मतलब यहां पर इसका पर इसकी प्राइट्री ज्यादा इक साथ लगा तो यहां पर सिंग प्रिषारियुद के 2020 है तो हम उठा लेंगे रहें सिंग आपकर तो यहां पर आपके लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या है एंटी बेंजल लॉक्षी में तो आई यूप आपको वडियो समझ में आए होगा अगर वडियो आपको समझ में है तो चैनल को को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके हमको जुरूर बताएंगे कि आपको वीडियो कैसा लगा थैंक यू फर वाचिंग दा वीडियो फ्राम दिलेटेस्ट लेंग फार्मेशी